नमो नमः छात्रा, सभी को नमस्कार। आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक का जो सप्तम पाठ है, सातवां जो पाठ है, इसे पढ़ेंगे। पाठ का नाम है बकस्य प्रतीकारः। जो बकस्य है ये इसका अर्थ है बगुले का प्रतिकार, यानी जो बदला, यानी बगुला जो था, एक एक बक जो था, उसके साथ में किसी ने कुछ गलत किया तो उसने उसका प्रतिकार किया, यानी उसके साथ ठीक वैसा ही कार्य करके उसका बदला लिया। तो ये जो प्रतिकार लिया है उसके बारे में ये छोटी सी कथा है। और इस कथा से ये शिक्षा मिलती है कि यदि गलत करोगे तो गलत आपके साथ भी होगा। अतः हमें चाहना, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम किसी के साथ गलत ना करें। तो आइए लघु कथा को पढ़ते हैं। एकस्मिन् वने शृगालः बकः च निवसतः स्म। एक जंगल था, वन था, उसमें एक सियार और बक यानी एक जो बगुला था वो निवसतः स्म दोनों रहते थे। और तयोः मित्रता आसीत, और वो सिर्फ रहते ही नहीं थे, उनकी तयो यानी उन दोनों की मित्रता आसीत यानी दोस्ती भी थी। ये जो सियार है और ये जो बगुला है, ये दोनों एक जंगल में रहते थे और ये दोनों ही अच्छे दोस्त थे। एकदा प्रातः शृगालः बकम अवदत्। अब एक दिन क्या हुआ कि जो सियार है उसने बगुले को एक दिन प्रातः यानी सुबह सुबह कुछ अवदत यानी कहा। क्या कहा कि मित्र, दोस्त, श्वः, श्वः का मतलब होता है टुमारो, आने वाला कल, कि श्वः त्वम, कल तुम, मया सह यानी मेरे साथ, भोजनम कुरु, मेरे साथ भोजन करो। सियार ने क्या कहा कि भाई कल तुम मेरे साथ भोजन करो, मतलब क्या है इसका कि कल मेरे घर पे तुम्हारा खाने का इनविटेशन है। अब क्या है कि शृगालस्य निमंत्रणेन, सियार के निमंत्रण से बकः प्रसन्नः अभवत्। बगुला बड़ा खुश हुआ कि भाई चलो कल तो मुझे सियार ने, दोस्त ने खाने पर बुलाया है। अग्रिमे दिन है, अगले दिन, सह भोजनाय, वो जो बगुला था वो भोजन के लिए शृगालस्य निवासम आगच्छत, सियार का जो निवास था, जो घर था, वहाँ पर वो चला गया। अब जो सियार वो कैसा था, कुटिल स्वभाव, बड़े कुटिल स्वभाव का था। कुटिल का मतलब क्या होता है कि कहता कुछ है और अंदर कुछ और सोचता है, इस प्रकार का गलत खराब स्वभाव वाला जो सियार था, उसने स्थाल्याम, उसने थाली ली और बकाए क्षीरोदनम अयच्छत। क्षीरोदनम का मतलब होता है खीर, कि खीर बनाई और किसमें डाली, स्थाल्याम यानी थाली में डाल करके अयच्छत यानी दे दी। वो सियार था, वो नहीं चाहता था कि बगुला खीर खा पाए, इसलिए उसने क्या किया, थाली में खीर डाल करके उसको दे दी। और <clears throat> बकम अवदच्च, और बगुले को बोला, मित्र यानी दोस्त, अस्मिन पात्रे, इस पात्र में, आवाम यानी हम दोनों, सियार और बगुले, अधुना यानी आज, सहैव यानी साथ में ही, खादा वह यानी खाएंगे, कि चलो मैंने थाली में खीर डाल दी है और अपन दोनों साथ में ही खाएंगे।
अब क्या हुआ कि भोजन काले बकस्य चंचु, खाने के समय बगुले की जो चोंच थी वो कैसी थी? वो देखो बगुले की चोंच बहुत तीखी सी है और बहुत छोटी सी है। तो फैली हुई जो खीर है थाली के अंदर, इस थाली तह भोजन ग्रहणे समर्था न अभवत। वो थाली से भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं हो पाई ना, क्योंकि इतनी छोटी सी चोंच है और बहुत तीखी है तो थाली में फैली हुई खीर को वो कैसे खाता? अतः बकह, इसलिए जो बगुला था, केवलम क्षीरोदनम अपश्यत, केवल खीर को देखता ही रहा। बेचारे की इतनी इच्छा कर रही थी खाने की, पर ये देखो सिर्फ़ खीर को देख रहा है और खा कौन रहा है? ये सियार। बकम, अब जो होता है ना, वो सियार जो था, श्रृगाल तो सर्वम क्षीरोदनम अभक्ष्यत। जो सियार था उसने क्या किया? सारी खीर को अकेला ही खा गया। और श्रृगालेन वंचित बकह। अब क्या हुआ? वंचित यानी धोखा दिया हुआ। अब सियार के द्वारा किसको धोखा दिया गया था? बगुले को। तो उस बगुले ने सोचा, सियार से धोखा खाने के बाद बगुले ने सोचा, यथा यानी जैसे, अनेन यानी इस सियार के द्वारा मया सह व्यवहार कृतः, मेरे साथ व्यवहार किया गया है, तथा यानी बिल्कुल वैसे ही, अहम अपि तेन सह व्यवहरिष्यामि, मैं भी इसके साथ बिल्कुल वही व्यवहार करूँगा जो इसने मेरे साथ किया है। इसने मुझे घर बुला करके भूखा रखा है तो मैं भी इसको बिल्कुल वैसे ही भूखा रखूँगा। एवं चिंतयित्वा, ऐसा सोच करके सह श्रृगालम अवदत, वो भी सियार से बोला, उसने एक प्लान बना लिया बगुले ने और सियार को बोला, मित्र दोस्त, त्वम अपि, तुम भी, श्वः यानी कल, टुमारो, सायं यानी शाम के समय, मया भोजनम करिष्यति, मेरे साथ भोजन कर लो, आ जाओ, मैं तुम्हें बुला रहा हूँ खाने पर। बकस्य निमंत्रणेन शृगालः प्रसन्नः अभवत्, बगुले के निमंत्रण से सियार प्रसन्न हो गया। उसने सोचा चलो बुला रहा है खाने पे तो मुझे अच्छा अच्छा खाना खिलाएगा, तो सियार बहुत खुश हो गया। किंतु क्या था, यदा शृगालः सायं, जब सियार शाम के समय बकस्य निवासम, बगुले के निवास पर भोजनाय अगच्छत, खाने के लिए गया, तदा बकः, तब बगुले ने संकीर्ण मुखे कलशे, अब बगुले की बारी थी ना अपना बदला लेने की, तो इसने इस संकीर्ण मुख वाले कलश में, जिसका मुंह देखो कितना छोटा है कि इसमें तो सियार का मुंह भी नहीं घुसेगा, इस कलश में क्षीरोदनम यानी खीर वापस बना के अयच्छित यानी दे दी कि भाई ये इस कलश में मैंने खीर डाल दी है। और शृगालम चा वदत, और सियार को बोला कि मित्र दोस्त आवाम अस्मिन पात्रे, हम इस बर्तन में सहैव भोजनम कुर्वः, साथ में खाना खाते हैं, चलो कि तुमने भी तो थाली में साथ में खिलाया था, चलो अब इस संकीर्ण मुख वाले कलश में अपन दोनों साथ में ही खाना खाते हैं।
अब बगुले की तो चोंच आराम से घुस रही थी उसमें तो बकह कलशात चंचुआ, बगुले ने कलश से चंचू से यानी चोंच से क्षीरोदनम आघात, आराम से खीर को खा लिया। परंतु श्रृगालस्य मुखम, लेकिन सियार का तो जो मुख था, कलशे ना प्राविशत, उस कलश में घुसा भी नहीं। अतः बकह, इसलिए बगुला सर्वम क्षीरोदनम अखादत, पूरी खीर खा गया। और श्रृगाला च केवलम ईर्ष्या अपश्यत, और जो सियार था वो ईर्ष्या से, जलन से उसको देखता रहा। श्रृगालः बकम प्रति यादृशम व्यवहारम अकरोत्, सियार ने बगुले के साथ जिस प्रकार का यादृशम यानी जैसा व्यवहार किया था, बकः अपि शृगालम प्रति, बगुले ने भी सियार के प्रति तादृशम व्यवहारम कृत्वा, बिल्कुल वैसा व्यवहार करके प्रतिकारम अकरोत्, उसका प्रतिकार कर लिया, अपना बदला ले लिया। उक्तम अपि कहा भी गया है, आत्म दुर्व्यवहारस्य फलम भवति दुखदम तस्मात् सद्व्यवर्तव्यम मानवेन सुखैषिणा। क्या कहा गया है कि आत्म दुर्व्यवहार से अगर आप किसी के साथ अपना व्यवहार बुरा करोगे तो अपने इस बुरे व्यवहार का फलम दुखदम भवति, फल बड़ा दुखदाई होता है। किसी के साथ भी गलत व्यवहार करोगे तो उसका परिणाम हमेशा दुखदाई ही होगा, कभी आपको सुख उससे नहीं मिलेगा। तस्मात् यानी इसीलिए सुख ऐषिणा मानवेन, सुख चाहने वाले मनुष्य को सद्व्यवर्तव्यम, अच्छा व्यवहार ही करना चाहिए, क्योंकि बुरा व्यवहार करने वाले का जो बुरा व्यवहार है उससे हमेशा बुरा फल ही मिलता है, दुख ही मिलता है, कभी सुख उससे नहीं मिलता है। इसलिए अगर सुख चाहते हो तो सुख चाहने वाले मनुष्यों सबके साथ अच्छा व्यवहार करो तो आपको भी उससे सुख अवश्य ही मिलेगा। कुछ शब्दार्थ देख लें। बक यानी बगुला, स्थालय यानी थाली में, सहैव यानी साथ में, प्रतिकारम यानी बदला, और सुख है यानी सुख चाहने वालों के द्वारा। तो इस प्रकार हमने जो बगुले और श्रृगाल की कथा से शिक्षा प्राप्त की कि हम यदि सुख चाहते हैं तो हमें दूसरों के साथ भी अच्छा व्यवहार ही करना चाहिए। तो इसके साथ ही हमारा ये जो पाठ है ये समाप्त होता है। अगली वीडियो में हम इसके जो प्रश्नोत्तर हैं उन्हें देखेंगे, और यदि कथा में कुछ बात आपको समझ में ना आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।